जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका Mind Exam के यूट्यूब चैनल पर। जी हां दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे एसएसबी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल भर्ती दोस्तों जो 115 पोस्ट की आपकी 2021 में आई थी, उसके बारे में कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में हम आपको देंगे कि दोस्तों आखिर इसके फिजिकल कब तक शुरू हो सकते हैं, क्योंकि दोस्तों फिजिकल को लेकर अभ्यर्थी काफी ज्यादा परेशान है। और दोस्तों पिछले वीडियो में आपके काफी ज्यादा कमेंट भी आए थे कि सर एग्जाम पैटर्न इस भर्ती का क्या रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों महत्वपूर्ण जो पड़ाव इस भर्ती में रहेगा जो आपको सिलेक्शन दिलाएगा वो दोस्तों आपका एग्जाम और आपकी टाइपिंग टेस्ट रहने वाली है, उसके बारे में भी कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। साथ ही फिजिकल का क्या प्रोसेस रहेगा, कंप्लीट प्रोसेस क्या रहने वाला है, इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी, लेटेस्ट जानकारी हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल रहेगा, तो बिना स्किप किए बिना छोड़े वीडियो को दोस्तों कंप्लीट और अंत तक आप जरूर देखिएगा ताकि आपको एक एक चीजें समझ में आ सके। साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो पास में बेल आइकन उसको प्रेस कीजिए और ऑल नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर लीजिए ताकि दोस्तों आगे की इंफॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। वही दोस्तों इस भर्ती संबंधित कोई भी आपके डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों एक एक करके कंप्लीट जानकारी हम आपको दे देते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं आपकी एग्जाम पैटर्न की, क्योंकि दोस्तों इसका सबसे महत्वपूर्ण पड़ाव हम आपको फिर से बता दें कि एग्जाम ही रहने वाला है। जितना अच्छा स्कोर आप एग्जाम में करेंगे तभी आपका सिलेक्शन है वो होने वाला है, क्योंकि दोस्तों नंबर ऑफ फॉर्म आपके काफी ज्यादा है, नंबर ऑफ पोस्ट आपकी सिर्फ और सिर्फ 115 ही है। तो सबसे पहले एग्जाम पैटर्न की बात करें दोस्तों 100 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। जी हां दोस्तों, ऑफिशियली नोटिफिकेशन के अनुसार 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें से आपके चार पोर्शन रहने वाले हैं। पहला पोर्शन रहेगा जीके का। जी हां दोस्तों, जीके का पोर्शन रहने वाला है। क्वेश्चन आपके नहीं बताए गए हैं कि किस पोर्शन में कितने क्वेश्चन रहेंगे। जीके से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साथ ही दोस्तों अगर बात करें तो आपके रीजनिंग से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, साथ ही आपके मैथ्स से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों चौथा आपका जो पोर्शन रहने वाला है वो हिंदी और इंग्लिश का रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, हिंदी और इंग्लिश का रहने वाला है। अगर आपकी हिंदी अच्छी है तो हिंदी अटेम्प्ट कर सकते हैं, अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है तो आप इंग्लिश अटेम्प्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको दो घंटे का समय दोस्तों दिया जाएगा, यानी अच्छा खासा आपके पास समय होगा। सौ क्वेश्चन करने के लिए 120 मिनट का आपके पास समय रहने वाला है, तो काफी अच्छा समय होगा। परंतु दोस्तों इसमें भी आपकी एक कंडीशन रखी गई है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप जनरल से हैं, अगर आप ओबीसी से हैं, अगर आप ईडब्ल्यूएस से हैं या दोस्तों आप एक्स सर्विसमैन हैं, तो आपको 100 में से 50 नंबर यानी 50 क्वेश्चन ठीक करने ही पड़ेंगे, यानी 50 फीसदी मार्क्स आपको यहाँ एग्जाम में स्कोर करना पड़ेगा, तभी आप ट्रेड टेस्ट यानी दोस्तों टाइपिंग टेस्ट के लिए जाएंगे। ये सारी चीजें ऑफिशियली नोटिफिकेशन में मेंशन है। इसके अलावा अगर आप एससी एसटी से हैं तो दोस्तों आपको 45% मार्क्स हैं वो एग्जाम में स्कोर करने ही पड़ने वाले हैं।
ये थी दोस्तों आपकी एग्जाम के पैटर्न के बारे में, यानी एग्जाम का पैटर्न क्या रहने वाला है। अब अभ्यर्थी ये पूछेंगे कि एग्जाम का सिलेबस क्या रहेगा, तो दोस्तों हम आपको बता दें दोस्तों जो आपका एसएससी का सिलेबस रहता है, जिसमें आपकी अगर बात करें एसएससी जीडी का एग्जाम होते हैं या दोस्तों जो भी आपके ट्वेल्थ लेवल के एग्जाम होते हैं, वही आपका सेम एग्जाम का सिलेबस रहने वाला है, वही आपके सेम Topic रहेंगे, उनसे आपके क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे। ज्यादा टफ आपको देखने को नहीं मिलेगा, परंतु बेहतरीन तैयारी आपको अभिषेक करनी पड़ेगी। परंतु ये फिक्स नहीं है कि कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब दोस्तों फिजिकल की हम बात कर लेते हैं, तो फिजिकल में जो मेन आपका मेल कैंडिडेट का फिजिकल होगा उसके लिए आपका 1.6 किलोमीटर की आपकी रनिंग होगी, जिसके लिए दोस्तों आपको समय दिया जाएगा 6 मिनट और 30 सेकंड का। जी हाँ दोस्तों, 6 मिनट और 30 सेकंड का आपको समय दिया जाएगा। फीमेल की बात करें तो यहाँ 800 मीटर की आपकी रनिंग होने वाली है, जिसके लिए आपको 4 मिनट का दोस्तों यहाँ समय है वो दिया जाएगा। तो फिजिकल आपका ज्यादा टफ नहीं है, थोड़े दिनों की तैयारी में आप फिजिकल क्वालिफाई कर सकते हैं। परंतु दोस्तों मेन सवाल तो यह है कि फिजिकल आपका कब होगा, क्योंकि फिजिकल की अगर बात करें तो इससे पहले 2021 में दोस्तों आपकी एसएसबी ट्रेड्समैन की भर्ती, 2020 में आपकी एसएसबी ट्रेड्समैन की भर्ती आई थी, जिसके अभी तक फिजिकल नहीं हुए हैं। और दोस्तों इससे पहले हम आपको बता दें 2018 में आपकी एसएसबी हेड कांस्टेबल की भर्ती आई थी, जिसके अभी आपका कंप्लीट प्रोसेस हुआ है। तो अब आइडिया लगा सकते हैं, खुद लगा सकते हैं कि कितना समय आपको लगने वाला है। दोस्तों जो भी एसएसबी ट्रेड्समैन की भर्ती आई थी उसके फिजिकल एक्सपेक्टेड आपके मार्च 2022 में होने की उम्मीद है। जी हाँ दोस्तों, अगर समय पर आपके यहाँ फिजिकल मार्च 2022 में हो जाते हैं तो दोस्तों मई जून तक आपके फिजिकल होने की उम्मीद है, परंतु यह भी कंफर्मेशन नहीं है, क्योंकि दोस्तों अभ्यर्थी इस चीज को लेकर परेशान और स्पेशली कई अभ्यर्थी इसी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं। तो आपसे हमारी ये भी रिक्वेस्ट रहेगी कि दूसरी भर्तियों की भी आप तैयारी करते रहेगी, इसकी भर्ती की तैयारी आपके साथ में होती रहेगी। परंतु आपका बात करें तो एसएसबी बहुत स्लो काम करता है, स्पेशली दोस्तों जो भी रिक्रूटमेंट प्रोसेस होता है उसमें काफी स्लोली आपका काम किया जाता है। तो अगर दोस्तों यहाँ आपके जून तक आपके फिजिकल होते हैं तो आपका उसके बाद 2 से 3 महीने या 4 महीने या 5 महीने से पहले आपका एग्जाम भी नहीं होने वाला है। ये दोस्तों 2022 के लास्ट तक आपको एग्जाम देखने को मिलेगा, उससे पहले एग्जाम भी देखने को नहीं मिलेगा। कुछ अभ्यर्थी बोल रहे होंगे कि सर आप हमें डिमोटिवेट कर रहे हैं, परंतु ऐसा कुछ भी हमारा इंटेंट नहीं है। जो भी आपकी खबर होती है, लेटेस्ट खबर होती है, हम आप तक पहुंचाते रहते हैं। और दोस्तों जो भी आगे भी लेटेस्ट खबर होगी इस भर्ती से संबंधित हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलेंगे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।